नमस्कार दोस्तों जैसे कि मैंने अभी थोड़ी दिर पहले ही वीडियो डाली थी कि थर्ड यर के एक्जाम होंगे या फिर नहीं होंगे उसके बारे में और मैंने कहा था कि आज या कल में नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए इस बारे में कि एक्जाम होने है या नहीं होने है या फिर पॉस्पोन होने है तो भी तो देखिए आ गया नोटिस नया नोटिफिकेशन आ गया है डियू का जिसके अंदर जो एक्जाम है था डियर के सभी समेस्टर के सभी कोर्सेस के किसी भी mode के होंगो तो उनके exam postpone हो गए है और उस postpone से related जो notification है वो DU की website पर आ चुगा है दिखाता हूँ मैं आपको वो notification और पढ़के बताता हूँ उसमें क्या है खास दीखेंगे DU की main website है यहाँ पर यह notification है notification for postponement of OBE इसे खोलते हैं तो यह हमें email letter मिलता है यह है 27 जोलाई का यह इसकी heading है कि SOL और NCWEP के बच्चे जिनका open book का exam होना है UGPG का वो postpone हो गया है आईए देखते हैं क्या detail है जो main बात हैं वो यह है कि जो नई rate sheet है UG और PG की जो SOL और NCWEP से final year year semester का exam दे रहे हैं तो तीन तारिक को यह नई rate sheet आईगी examination branch की तरफ से और जो exam है वो 10 तारिक से शुरू हो जाएंगे जी हां सबसे पहली important बात तो यह है कि 3 March को अब आपकी नई rate sheet आईगी और exam जो है वो शुरू होंगे 10 जोलाई से तो यानि 10 दिन के लिए आपके exam postponed हो चुके है तो OBE exam made shall be notified by examination branch 3, 7, 20 तो नई आपकी नई rate sheet आजएगी फिर basic guidelines जो है examination branch की जो की 14 माई को आया था तो वो सब वैसे की वैसे ही रहेगा कुछ भी नहीं बदला है फिर all other activities जो और दूसरी activities थी जिन्होंने 19-20 में admission लिया उनके लिए OBE से सम्मदित तो वो सब भी same रहेंगे और अगर कोई change आया तो इसके लिए curriculum या amendment आजएगा फिर जो letter issue हुए थे OBE के लिए इसको conduct कराने के लिए remotely दूर दराज के आज़कों में दूसरी तो उसके लिए भी जो है देखिए सब कुछ remain unchanged है कोई भी change नहीं हुआ है तो all provisions procedures are notified through notification date 30 माई 2020 and 1 जून 20 वो UG और PG के programs के related informations वो सारी आई थी तो वो अब नई date sheet के हिसाब से चलेंगे जहां तक MOOC test की बात है तो MOOC test जो है वो अब शुरू होने जा रहा आपके 4 July से तो देखिए 3 तारीख को आपकी date sheet आ जाएगी और 4 तारीख से आपके MOOC test स्टार्ट हो जाएगे और MOOC test वैसे होंगे जैसे सब detail पहले बता रखिए All activities related with intermediate semester term year students are notified as 4, 6, 20, 20 shall remain unchanged कोई भी activities से related कोई भी guidelines change नहीं हो रही है ICT का जो infrastructure है जो common service center है जहाँ पर बच्चे जाकर अपना open book का exam दे सकते हैं उससे related भी कोई change नहीं है और देखा जाए मोटा माटी तो किसी भी चीज से लेकर कोई change नहीं है तो कुल मिला के बात इतनी है आपके OPE exam 10 दिन postpone हो गए है अब 10 तारिक से आपके exam है 3 तारिक को आपके dead shit आ जाएगी और 4 तारिक को आपका mock test है दोस्तों जतना हो तके maximum इस video वो शेयर कीजिए और अपने सारे यारे दोस्तों को बताईए इस कुशकबरी के मारे में मेलता हूँ मैं आपसे अगली update में धन्यवाद